आप जानते हैं कि चैंपियंस ट्रॉफी फरवरी में खेली जानी है, पाकिस्तान ओरिजिनल होस्ट है, लेकिन आप ये भी जानते हैं कि इंडिया पाकिस्तान जाता नहीं है और ये अभी भी कश्मकश चल रही है कि क्या इंडिया पाकिस्तान जाएगा, हाइब्रिड होगा। ये जो तीसरी ऑप्शन ICC ने डिवाइस की है, जिसके लिए बजट भी रखा गया है कि पूरी की पूरी टूर्नामेंट किसी और मुल्क यानी कि श्रीलंका, दुबई और साउथ अफ्रीका में से कोई एक में कराई जाए। लेकिन ये अग्रीमेंट होती है और जो भी ICC टूर्नामेंट है उसके ठीक तीन महीने पहले आपको शेड्यूल देना होता है। तो 11 नवंबर मोस्ट लाइकली आपको चैंपियंस ट्रॉफी का शेड्यूल मिल जाएगा। अब इसमें कहानी क्या है वो मैं आपको बताता हूं और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक भी करें और स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब भी करें। अच्छा, अब होता क्या है कि ये बात तो सही है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और ICC को अब आधिकारिक तौर पर इंडिया का BCCI का स्टांस चाहिए होगा कि भाई क्या कर रहा है, क्योंकि तीन महीने का वक्त रह गया है अगर चैंपियंस ट्रॉफी कराने के लिए, तो आपको बहुत से इंतजाम करने पड़ते हैं। आपको जो आपके ब्रॉडकास्टर है उसको पता होना चाहिए मैचेस कहाँ पर हैं, आपकी जो ट्रैवल पार्टनर्स हैं, जो टिकटिंग पार्टनर्स हैं उनको पता होना चाहिए, प्लस जो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है वो है फैंस, उनको पता होना चाहिए कि चैंपियंस ट्रॉफी कहाँ पर हो रही है। तो 11 तारीख को शेड्यूल अनाउंस होना है। अब इसमें एक कैच है, टेक्निकली शेड्यूल अनाउंस होना है और अभी तक जो BCCI ने अनऑफिशियली इंडियन गवर्नमेंट से पूछा है, अभी तक हाँ नहीं मिली है, अभी तक पाकिस्तान जाने की हाँ नहीं मिली है। हालांकि बहुत से लोगों ने कहा कि इंडियन फॉरेन मिनिस्टर क्योंकि गए थे पाकिस्तान तो हो सकता है कि क्रिकेट से आगाज हो, बट एज वी स्पीक एक परसेंट भी मूवमेंट नहीं है। तो अभी तक इंडियन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली नहीं, अनऑफिशियली टूर को हामी नहीं भरी है, लेकिन अब BCCI को आधिकारिक तौर पर यानी कि ऑफिशियली इंडियन गवर्नमेंट को लिखना होगा कि आप हमें बताएं कि क्या हम अपनी टीम पाकिस्तान भेज सकते हैं या नहीं भेज सकते हैं। क्योंकि अगर कल को इंडिया कहता है कि नहीं हम नहीं जा रहे हैं, आप हाइब्रिड कीजिए, हमारे मैचेस कहीं और होने चाहिए, तो उसके लिए एक रिटर्न कॉन्फर्मेशन आपकी सरकार से चाहिए होती है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि BCCI ने ही कह दिया तो इंडिया की टीम नहीं जाएगी। आपके पास कागजी कार्रवाई पूरी होनी चाहिए जिसमें ये लिखा हो कि आपकी सरकार अलाउ कर रही है या नहीं कर रही है, और सरकार एक रीज़न देती है और उस रीज़न की बिना पर ही आप फिर ICC पर दबाव बनाएंगे। तो फिलहाल सूरत हाल ये है कि शायद वक्त आ गया है जहां पर BCCI को ऑफिशियली इंडियन गवर्नमेंट को लिखना होगा, इंडियन गवर्नमेंट से पूछना होगा कि गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है, क्या इंडिया की टीम जाए पाकिस्तान या ना जाए। एंड बेसिस दैट उस चिट्ठी, उस परमिशन या उस डिनाइल की बिना पर फिर उसके बाद ICC से बात की जाए। आ, मेरी जो खबरें हैं, जो सोर्सेज हैं, वो ये कह रहे हैं कि 11 तारीख को वाकई में शेड्यूल अनाउंस होगा, शेड्यूल अनाउंस होगा, पूरा वेन्यूज के साथ नहीं होगा, वो मैचेस का शेड्यूल होगा। फर्ज कीजिए फॉर एग्जांपल हम कहेंगे 18 फरवरी को इंडिया का मैच होगा जी श्रीलंका से, श्रीलंका तो है नहीं, बाईस तारीख को इंडिया का मैच होगा पाकिस्तान से। तो मेरी जो खबरें हैं उसके मुताबिक ICC और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो अनाउंसमेंट करेंगे तीन महीने पहले, जो कि कंपलसरी है, उसमें मैच शेड्यूल आएगा। और अभी भी मुझे लगता है कि जो आ, मुझे पता चला है इंडियन गवर्नमेंट और BCCI के हवाले से, वो ये है कि कम से कम एक महीना और लग सकता है ऑफिशियली एक इस स्टेलमेट को ख़त्म करने के लिए एक एक महीना लग सकता है, जहां पर हमें पता चले कि ये टूर्नामेंट पूरा पाकिस्तान में होगा, आधा पाकिस्तान में होगा या पूरा का पूरा टूर्नामेंट पाकिस्तान से भी बाहर होगा। तो उसके लिए तकरीबन एक महीना और लगेगा। लेकिन खबर फिलहाल यही है कि 11 तारीख को, 11 नवंबर को अगर शेड्यूल अनाउंस होता है तो उसमें वेन्यूज़ नहीं होंगे। अभी वेन्यूज़ नहीं होंगे बिकॉज अभी सिर्फ मैच शेड्यूल आएगा और उसके बाद फिर अब चूंकि वो स्टेज जो मैं कई महीने से कह रहा हूँ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को करनी चाहिए थी, ICC को करनी चाहिए थी कि BCCI आप हमें ऑफिशियली बताएं, वो स्टेज पर ज़रूर हम आ गए हैं। और अब इंडियन गवर्नमेंट से पूछा जाएगा थ्रू BCCI की क्या किया जाए। चांसेस जैसे मैंने पहले भी कहा था, आज भी वैसे के वैसे ही हैं। अभी तक कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट इस हवाले से नहीं है। अभी भी भारतीय गवर्नमेंट का स्टांस यही है कि पाकिस्तान इंडिया की टीम नहीं जाएगी अनलेस एंड अनटिल कुछ ड्रामेटिक चेंज होता है, जहां पर दोनों मुल्कों के बीच कुछ इस तरह की डेवलपमेंट एक महीने में हो। एज ऑफ नाउ बहुत मुश्किल लगता है कि इंडिया की टीम पाकिस्तान जाए। आई थिंक ऑप्शन वन था जो पाकिस्तान में था, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी हाइब्रिड मॉडल, यानी कि इंडिया के मैचेस सेमीफाइनल फाइनल दुबई में और पाकिस्तान अपने मैचेस और बाकी मैचेस चैंपियंस ट्रॉफी के uh, पाकिस्तान में कराए वो। और तीसरा ऑप्शन भी अभी जिंदा है जहां पूरा का पूरा टूर्नामेंट पाकिस्तान से शिफ्ट हो सकता है, बिकॉज ICC में भी एक कंसर्न है, पाकिस्तान ने अपने स्टेडियम्स को जो रेनोवेशन में डाला हुआ है, भाई ICC चाहता था इकतीस दिसंबर तक कंप्लीट करें, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कहा है कि हम जनवरी में इसको कंप्लीट करेंगे। जो तारीख उन्होंने दी थी उस पर भी अब विचार होगा, बिकॉज आपको ये देखना होगा किस स्पेस पर वहाँ पर पाकिस्तान में स्टेडियम्स की रेनोवेशन हो रही है। शायद उन्होंने देर कर दी, शायद उनको पहले करना चाहिए था, क्योंकि ये ना एक टेक्निकल रीज़न है जो अगर स्टेडियम्स में और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लगे तो ये भी हो सकता है कि वहाँ पर भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से चूक हुई हो। और डेवलपमेंट्स आएंगी और सारी की सारी डेवलपमेंट्स आपको हम स्पोर्ट्स तक पर देंगे, ये हमारा वादा है। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और स्पोर्ट्स तक को टक करके सब्सक्राइब जरूर करें।